नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त विनय और स्वागत करता हूं इस वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर आपको एक वीडियो के अंदर मैं आपको पूरा mysql सिखाने वाला हूं। साथ में आपको mysql के साथ python को कैसे अपन कनेक्ट करते हैं और डेटाबेस की क्वेरी को कैसे एग्जीक्यूट करते हैं। दोस्तों अगर आपको कोई भी डेटाबेस सीखना है, mysql हो गया, MongoDB हो गया, या फिर कोई भी XYZ database अगर आपको सीखना है, तो बेसिकली आपको ये चार ऑपरेशन आने चाहिए जिसको बोलते हैं क्रड ऑपरेशन। क्रड ऑपरेशन का मतलब होता है क्रिएट, रीड, अपडेट, डिलीट। इस वीडियो के अंदर मैं आपको प्रैक्टिकली सारी चीज़ें सिखाऊंगा, मैं आपको थ्योरेटिकली कुछ भी नहीं सिखाने वाला, सीधे प्रैक्टिकली मैं आ रहा हूँ स्क्रीन पर। जो भी मैं आपको सिखा रहा हूँ एक बार बस आप इन चीज़ों को देख लो। आप हमेशा कभी भी कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज़ करोगे आइडिया यही रहता है। मैं यहाँ पे स्पेसिफिकली python की बात करूंगा कि कैसे आप python को अपने डेटाबेस के साथ जोड़ के वहाँ पे टेबल में वैल्यूज़ को इंसर्ट कर सकते हो, एक डेटाबेस बना सकते हो। कुल मिला के बोलने का मतलब क्रिएट, रीड, अपडेट और डिलीट कर सकते हो, क्रड ऑपरेशन जिनको बोला जाता है। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि जब भी आप इस तरीके से python के साथ कनेक्टिविटी करने जाओगे, सबसे पहले आप ये चीज़ चेक कर लेना कि आपका python जो है आपके सिस्टम में जो इंस्टॉल्ड है, क्या उसका पाथ वेरिएबल सेट है। वो कैसे पता चलेगा सर? वो ऐसे पता चलेगा, आप CMD में जाओ, CMD में आप यहाँ पे लिखो python, python command लिखते ही आपको इस तरीके से तीन एरो दिखेंगे। अगर ये तीन एरो दिखते हैं इसका मतलब आपका पाथ वेरिएबल बिल्कुल सही तरीके से वहाँ पे डला हुआ है। अगर ऐसा नहीं है तो आपको जाके खुद से वहाँ पे चेंज करना होगा। आ, ये चेक करने के लिए आप यहाँ पे प्रिंट कर सकते हो, कोई भी एक python का आप कमांड लिखो। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हेलो, मैं यहाँ पे लिखा हेलो, एंटर दबाया, हेलो यहाँ पे प्रिंट हो गया। इसका मतलब python का आप देख रहे होंगे python 3.6.7 है। मैं python 3.6 जानबूझ के यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि मेरा जो ओपन सी मशीन लर्निंग के प्रोजेक्ट है काफ़ी सपोर्ट करता है 3.6 और 3.7 वाला वर्जन। आप चाहो तो python का लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड करके उसमें काम कर सकते हो जो कि python 3.10 है, ठीक है। तो ये पाथ वेरिएबल सेट होना बहुत ज़रूरी है। अगर ऐसा नहीं है तो आप बहुत सिंपल है यार, पाथ वेरिएबल को सेट करना मैं आपको बता देता हूँ। आपको कुछ नहीं करना है, सर्च पे जाना है, python.exe नाम की फाइल होती है। जब आप किसी भी python को डाउनलोड करते हो, कोई भी वर्जन डाउनलोड करोगे, python.exe नाम का फाइल होगा, इसका पाथ आप बस कॉपी कर लो। तो इसका जैसे आप पाथ खोलोगे तो ये इसका पाथ यहाँ पे खुल गया। आप इसके पाथ को कॉपी कर लो, इसके पाथ को कॉपी करोगे, ये माई सी पी या फिर this PC जो यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे आप जाओगे, एडवांस सिस्टम सेटिंग पे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे इन्वायरमेंट वेरिएबल्स पे जाओगे, यहाँ पे पाथ पे क्लिक करोगे और यहाँ पे एडिट दबा दोगे। एडिट दबाओगे तो कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा। अब python 36 का मतलब python 3.6 है, तो यहाँ पे दो चीज़ें आपको देखने को मिल रही होगी, एक python 3.6 और एक python 3.6 और बाजू में स्क्रिप्ट। तो जब भी पाथ वेरिएबल को अपने को डालना रहता है तो अपन ऐसे ही डालते हैं, पेस्ट किए अपन और उसके बाद फिर स्लैश लगाए और उसके बाद फिर स्क्रिप्ट्स लिख दिए, स्क्रिप्ट्स और एक और स्लैश लगा दिए, एंटर दबाए, एक और बार, एक बार फिर से आप यहाँ पे पेस्ट करोगे और ये इस तरीके से डाल दोगे, डन। अब उसके बाद ओके ओके कर दोगे, आपका पाथ वेरिएबल सेट हो जाएगा, ठीक है। मेरे में पहले से ही है इसलिए मैं नहीं कर रहा हूँ। आप देख सकते हो पाइथन 3.7 का भी मेरे पास पाथ वेरिएबल सेट है, कोई दिक्कत नहीं। अब मैं इसको जानबूझ के कैंसिल कर देता हूँ, मेरे सिस्टम में पहले से ही है। और आप कैसे चेक करोगे आपके सिस्टम में पाथ वेरिएबल सही तरीके से डल गया है, उसके लिए अगेन आप लिखो सी एम डी, आप लिखो पाइथन, आप पाइथन लिखे, अगेन आपको दिख रहा होगा पाइथन 3.6.7, इसका मतलब बिल्कुल सटीक तरीके से, और ये तीन एरो आपको दिख रहा है, इसका मतलब पाथ वेरिएबल जो है सेट है, डन। अब उसके बाद किस तरीके से आप डेटाबेस बनाते हो। अच्छा, डेटाबेस के पहले आपको अपने सिस्टम पे mysql download करना पड़ेगा। तो mysql download करने के लिए मैं आपको एक ट्रिकी वेबसाइट बताता हूँ जो कि बहुत कम लोगों को पता होता है। आ, सबसे पहले आप वेम सर्वर डाउनलोड करोगे। वेम सर्वर की ज़रूरत इसलिए पड़ती है, आप देख सकते हो ये एक, एक खुफिया वेबसाइट है, web server dot avio techno dot net, दूसरे देश की वेबसाइट है। आप यहाँ पर से डायरेक्टली इंस्टॉल कर सकते हो, एक बार में चीज़ें इंस्टॉल हो जाएंगी। बहुत लोग को नहीं पता होता ही, आप डायरेक्टली अगर गूगल पे सर्च करके भी इंस्टॉल कर सकते हो, लेकिन सर्वर बिजी होने के कारण कई बार वो चलता नहीं है। और साथ में वेम सर्वर कुछ एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो कि बहुत सारी डिपेंडेंसी मांगता है। डिपेंडेंसी के लिए ये साइट मुझे सबसे बेहतर लगती है क्योंकि यहाँ पे एक बार में सटीक तरीके से डाउनलोड हो जाता है, कभी भी सर्वर क्रैश वगैरह नहीं होता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर से आके ये वैम सर्वर को 64 बिट 32 बिट के लिए इंस्टॉल कर सकते हो। आप चाहो तो जैम सर्वर भी डाउनलोड कर सकते हो। जैम सर्वर iOS, Mac सब में चल जाता है, ठीक है, सॉरी मैक में चल जाता है और विंडोज़ दोनों में चल जाता है। वैम सर्वर केवल और केवल विंडोज़ में चलता है, ठीक है। अब इसके नीचे जैसे आप वैम सर्वर डाउनलोड करोगे, आपको यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट के वीसी पैकेज भी डाउनलोड करेंगे। ये सारे साल के 2008 से लेके जितने भी साल के आपको वीसी पैकेज मिल जाए आप डाउनलोड कर लेना अपने सिस्टम पे और इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना। बहुत सिंपल है, बहुत आसान है, यहाँ पे कुछ नहीं करना है। जैसे अपन गेम डाउनलोड करते थे बिल्कुल उसी तरीके से अपने को करना है। ये दोनों चीज़ इंस्टॉल करने के बाद ये वैम सर्वर और ये आप चाहो तो अलग से mysql भी डाउनलोड कर सकते हो यहाँ पे, वो आपकी मर्जी है, आपको अगर सिर्फ mysql चाहिए तो। लेकिन वैम सर्वर डाउनलोड करोगे तो एक साथ आपको सारी की सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो बेहतर है आप वैम सर्वर डाउनलोड कर लो। ये मैं आ जाता हूँ, वैम सर्वर डाउनलोड होने के बाद कुछ इस तरीके से दिखेगा, आपको कुछ नहीं करना है, येस पे क्लिक करना है। उसके बाद फिर जैसे ही आप इसको रन करोगे ये कुछ इस तरीके से रन होगा, आपको कुछ दिखेगा नहीं, स्क्रीन पे कुछ होता हुआ नहीं दिखेगा, लेकिन यहाँ पे ये कमांड एग्जीक्यूट करके खुद से ये रन हो रहा है। ये रन होने के बाद कुछ इस तरीके से ब्लैक स्क्रीन आपको शफल होते हुए दिखेगी। तो जैसे ही वैम सर्वर चालू हो जाएगा आपको यहाँ पे राइट साइड पे ये ग्रीन कलर का वैम सर्वर दिख रहा होगा। वैम सर्वर जो है वो बिल्कुल सही तरीके से अभी रन कर रहा है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो आपके पास बहुत सारी फंक्शनैलिटी देखने को मिलती है। mysql पे जैसे क्लिक करोगे तो mysql का आपको कंसोल मिल जाएगा। हमेशा बाय डिफॉल्ट जो यूज़र नेम होता है रूट होता है, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, एंटर दबा दो। पासवर्ड जो होता है कुछ भी नहीं होता है, आप एंटर दबा दो, काम हो जाएगा। अब mysql का कंसोल आपके सामने आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। अब यहाँ पे आप जो भी mysql की क्वेरीज हैं, आपको सीक्वल आपने अगर पढ़ा है तो वेल एंड गुड, नहीं पढ़े तो कोई बात नहीं, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे सीक्वल की आप क्वेरीज लिख सकते हो। तो कैसे लिखेंगे मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ मेरे सिस्टम में टोटल अभी इतने, सॉरी सबसे पहले तो डेटाबेस दिखाना होगा। तो शो डेटाबेसेस मैंने यहाँ पे लिखा, तो शो डेटाबेस में आपको ये एन नंबर ऑफ डेटाबेस दिख रहे होंगे। ये मेरे सिस्टम पे इतने डेटाबेस हैं। अब उसके बाद फिर let me से मुझे कोई एक डेटाबेस यूज़ करना है, तो यूज़ Let me से मैं यहाँ पे आ, कौन से डेटाबेस को अपन यूज़ करें, आ, एक काम करते हैं अपन इस वर्ल्ड वाले डेटाबेस को पकड़ते हैं, वर्ल्ड यूज़ वर्ल्ड, वर्ल्ड नाम का डेटाबेस मैंने पकड़ा। अब इसके अंदर में कुछ टेबल्स होंगे, तो टेबल्स मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर तीन टेबल्स है, एक सिटी, कंट्री, कंट्री का लैंग्वेज। एक काम करता हूँ, सिटी के अंदर जो भी कुछ लिखा हुआ है वो मुझे आपको दिखाना है, तो मैं एक छोटा सा क्वेरी लिखूंगा, सिलेक्ट, सिलेक्ट स्टार, स्टार का मतलब होता है सिलेक्ट सब कुछ, स्टार का मतलब सब कुछ, सिलेक्ट सब कुछ फ्रॉम टेबल का नाम बता दो। तो let me से मुझे सिटी नाम का टेबल में सब कुछ चाहिए। आप देख सकते हो उस टेबल के अंदर इतनी सारी सिटीज़ हैं, ये आपको दिख रहा है, ये सारी की सारी सिटीज़ जो हैं उस टेबल के अंदर है, इसलिए ये अपने को इस तरीके से देखने को मिल रही है। जितनी भी सिटीज़ हैं आपके सिस्टम पे ये दिख जाएंगी, ठीक है। काफ़ी बड़ा टेबल है ये, इसलिए आपको इस तरीके से चलता हुआ दिख रहा है, कोई बात नहीं। ये जितनी भी सिटीज़ होंगी उस पर्टिकुलर डेटाबेस में यहाँ पे आपको दिखाएगा, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आप यही चीज़ समझ गए होंगे कि कैसे हम कैसे हम किसी भी चीज़ों को देखते हैं, कैसे डेटाबेस को यूज़ करते हैं। बहुत सिंपल है, पहले मैंने शो डेटाबेस किया, then उसके बाद यूज़ किया उसको, यूज़ जो भी डेटाबेस का नाम है, then उसके बाद शो टेबल्स किया, शो टेबल्स करने के बाद फिर मैंने आ, कोई दूसरा कमांड यूज़ किया क्या, शो टेबल्स के बाद फिर मैंने डायरेक्टली लिख दिया select star from this this table, तो वो आ गया अपने पास, ठीक है। अब मैं इसको काट देता हूँ, ये डन हो गया। Then उसके बाद आ, ये तो हो गया। अब कैसे अपन बनाते हैं टेबल को, मैं आपको बताता हूँ कैसे आप बनाओगे किसी एक नए डेटाबेस को कैसे बनाएंगे अपन। तो देखो डेटाबेस बनाने के अलग अलग तरीके, आप डायरेक्टली प्रोग्राम से बना सकते हो, पहला तरीका। दूसरा चीज़ ये, हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम एक टेबल का मतलब एक डेटाबेस बनाएंगे, उसके अंदर टेबल अपन बनाएंगे, उस टेबल का स्ट्रक्चर हम यहाँ पे मैनुअली बनाने वाले हैं और उसके बाद इंसर्शन ऑपरेशन वगैरह। मैं चाहता हूँ कि भाई आप खुद से सोचो, आ, मैं आपको दिखाता हूँ पहले ये सब कुछ अपन प्रैक्टिकली करके देखेंगे, ज़्यादा बेहतर आपको समझ में आएगा। इस ये सब चीज़ों को हटा देते हैं अभी के लिए, और मैंने इसको क्लिक किया और यहाँ पे P H P my admin पे आपको क्लिक करना है। आप इस तरीके के एक लोकल होस्ट के इंटरफेस पे आके खड़े हो जाओगे। आपको यूज़र नेम मैंने बताया रूट होता है, पासवर्ड आपका कुछ नहीं होगा, गो पे दबाओ, mysql का सर्वर खुल जाएगा तुरंत, ठीक है। ये खुल गया कुछ इस तरीके से। आपको नया डेटाबेस बनाना है, ये लेफ्ट हैंड साइड पे आपको दिख रहे होंगे, ये सारे डेटाबेस है मेरे सिस्टम पे। अब न्यू पे जैसे ही आप क्लिक करोगे, ये यहाँ पे आपको डेटाबेस के लिए बनाने बोलेगा। Let me से मुझे विनय डीबी नाम का एक डेटाबेस बनाना है, विनय डेटाबेस, ठीक है। आप यहाँ पे एनकोडिंग कुछ भी सिलेक्ट कर लो, आपको अभी इसके ऊपर ध्यान नहीं देना है। क्रिएट मैंने किया, टेबल का आप नाम रख दो। Let me से मेरे टेबल का नाम है ई एम पी, ठीक है। मेरे टेबल में ई एम पी, और मान लेते हैं कि मेरे टेबल में केवल तीन ही कॉलम है। गो कर दिया मैंने, यहाँ पे तीन कॉलम के नाम पूछेगा। Let me से मेरे टेबल में ई एम पी I D है, let me से नेम है, let me से सैलरी है, ठीक है। ये तीन चीज़ है। E M P I D.
इंट होगा, नेम जो है वो वेर कैर होगा। वेर कैर के अंदर आप वैल्यू भी डाल सकते हो, ठीक है, न्यूमेरिकल वैल्यू और साथ में कैरेक्टर भी, और सैलरी भी जो होगा वो इंट होगा। एम्प्लॉय आईडी मैक्सिमम दस लेंथ का होगा, ये मान लेते हैं मैक्सिमम बीस लेंथ का होगा नाम, और सैलरी जो है मान लेते हैं वो भी बीस लेंथ का होगा। ये मैंने डाल दिया। किसी एक को प्राइमरी की बना देते हैं तो जिसको भी आपको प्राइमरी की बनाना है उसको नल नहीं सेट करना है। जहाँ पे भी आप नल सेट कर रहे हो उसका मतलब वहाँ पे नल वैल्यू हो सकती है। ये जैसे मैंने इतना काम किया, मैं सेव दबा दिया। टेबल का जो स्ट्रक्चर है वो बन के आपके सामने दिख रहा होगा। तीन कॉलम है टेबल में, E M P I D, name और सैलरी। आप चाहो तो यहाँ पर से भी इंसर्ट कर सकते हो वैल्यूज़ को डायरेक्टली यहाँ पर से, लेकिन कभी हम ऐसा चाहेंगे क्या कि हम एक्सप्लिसिटली यूज़र को ये वाला जो लोकल होस्ट वाला सिस्टम है और डेटाबेस हम दे दें और बोलें कि भाई आप यूज़र आप यहाँ पर से वैल्यू डालो, काफ़ी टीडियस हो जाएगा। हम क्या चाहते हैं यूज़र से पूछा जाए, प्रोग्राम उससे पूछे, या फिर कोई भी इंटरफेस जो हम लोग बना रहे होते हैं वो उससे पूछे कि भाई एंटर करो नाम, अपने आप वो नाम जैसी वो एंटर करता है वो चला जाना चाहिए डेटाबेस में। हम ऐसा चाहते हैं, तो हम ऐसा ही करेंगे, हम प्रोग्राम बनाएंगे और प्रोग्राम से यूज़र से पूछेंगे कि भाई आपको जो भी चीज़ डालना है इस टेबल में, ठीक है, इस डेटाबेस का क्या नाम है, विनय डीबी। विनय डीबी के अंदर एक ही टेबल मैंने बनाया है जिसका नाम मैंने ईएमपी रखा है। ईएमपी नाम का टेबल है, आप मल्टीपल टेबल बना सकते हो, ठीक है, एक ही डेटाबेस के अंदर। ईएमपी नाम के टेबल के अंदर ये तीन कॉलम है जिसके अंदर वैल्यू जो है अपन प्रोग्राम से भरने वाले हैं। कैसे भरेंगे, यही काम अपन पाइथन से करने वाले हैं। सबसे पहले अपन यहाँ पे सीएमडी खोलते हैं और अपने पाइथन को ओपन करते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ जुपिटर नोटबुक, मैंने एंटर दबाया। अब जुपिटर नोटबुक पे चलते हैं और वहाँ पर से हम यहाँ पे लिखना चालू करेंगे कोड। तो एक एक करके मैं आपको बताते चलूँगा। देखो आ, ये मेरा जुपिटर नोटबुक खुल रहा है, थोड़ा सा टाइम लेता है बस खुलने में, कोई बात नहीं, तो इसके लिए वेट कर लेते हैं अपन। जुपिटर नोटबुक जब तक कि मेरा खुल रहा है तब तक के मैं आपको यस काफ़ी टाइम ले लिया आज इसने खुलने में, कोई बात नहीं। तो ये खुल चुका है मेरा जुपिटर नोटबुक। अब एक काम करते हैं, अपन एक किसी फोल्डर पे आ जाते हैं, let me से यहीं पे आ जाते हैं और न्यू पाइथन फाइल अपन यहाँ पे बना लेते हैं। अब यहाँ पे मैं इसका नाम चेंज कर देता हूँ, ये आज थोड़ा सा स्लो चल रहा है मेरा सिस्टम, कोई बात नहीं, चलो ठीक है। मैं यहाँ पे इसको नाम चेंज कर देता हूँ S Q L in one video oneshot, ठीक है, mysql लिख देता हूँ यहाँ पे, mysql in one shot, ठीक है। देखो दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको अपने पाइथन को क्योंकि कनेक्ट करना है किसके साथ, अपने डेटाबेस के साथ। तो पाइथन एक अलग लैंग्वेज है, mysql एक अलग लैंग्वेज है। तो आप खुद बताओ, अगर मैं यहाँ पे mysql का कमांड लिखूंगा तो क्या वो चलेगा क्या? नहीं चलेगा। तो आपको क्या करना होगा, एक ब्रिज डाउनलोड करना। ब्रिज का मतलब क्या होगा, एक बीच का कनेक्टर जो कि इन दोनों को जोड़े, इन डेटाबेस को और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को। मतलब आप ऐसा समझ सकते हो, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज मेरा फ्रंट एंड है, ठीक है, यही होता है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से आप यूआई वगैरह डिजाइन करते हो, बैक एंड मेरा डेटाबेस है। इन दोनों को जोड़ने के लिए मुझे एक ब्रिज की ज़रूरत है, फ्रंट एंड और बैक एंड को जोड़ने के लिए एक ब्रिज की ज़रूरत है जिसको अपन बोलते हैं कनेक्टर। तो यहाँ पे mysql का एक कनेक्टर होता है जिसको आप डायरेक्टली कमांड के थ्रू यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो। तो आप यहाँ पे लिखोगे पिप इंस्टॉल, आप यहाँ पे लिखोगे इस तरीके से अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ, इसका जो कमांड है वो I think mysql dash connector dash python dash R F ये कमांड है, ठीक है। इसको अपन एंटर किए तो P I P install MySQL dash connector dash R F जैसे आप लिखोगे, एंटर दबाओगे तो ये इंस्टॉल करना चालू कर देगा। मेरे सिस्टम पे पहले से ही है, इसलिए ये रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड दिखा रहा है। कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं, आपके सिस्टम में नहीं होगा तो ये इंस्टॉल हो जाएगा। Then उसके बाद आपको लिखना है P I P install MySQL dash connector, तो एक काम करते हैं dot connector, MySQL dot connector आप लिखोगे, फिर से इंस्टॉल पे आ, क्लिक एंटर दबाओगे, ठीक है, कंट्रोल एंटर पे रन होता है ये डायरेक्टली, तो ये रन होगा और my S Q L dot connector मेरे सिस्टम में पहले से ही है, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आ, ये दो काम आप कर लोगे, रीस्टार्ट करोगे अपने कर्नल को, ठीक है, चाहो तो अगेन इस टर्मिनल को फिर से खोलो, जुपिटर नोटबुक को खोलिए, मेरे सिस्टम पे पहले से ही है इसलिए मैं इनको हटा देता हूँ। ये दो काम आप कर लिए। अब ये दो काम करने के बाद आप क्या करोगे, सबसे पहले चेक करोगे कि ये इंस्टॉल हुआ है सही से कि नहीं। उसके लिए आपको केवल यहाँ पे इंपोर्ट करके देखना है, my S Q L dot connector जैसे आप लिखते हो और इसको एंटर करो, रन करो, अगर कोई एरर नहीं आता इसका मतलब सटीक तरीके से इंस्टॉल हो गया, ठीक है। अब मुझे बार बार ये my S Q L dot connector लिखने में मज़ा नहीं आएगा, एक काम करते हैं इसका नाम चेंज करके सी रख देते हैं, ठीक है। इसको मैं फिर से रन कर दिया। अब ये my S Q L dot connector नहीं लिखना पड़ेगा, सिर्फ सी लिखूंगा इसकी जगह। देखो जब भी क्वेरी को चलाना होता है सिर्फ दो बातों का ध्यान देना। बात नंबर वन, एक कोन क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना है। दूसरा बात नंबर दो, एक कर्सर बनाना है। अब ये क्या क्या करता है, तो देखो कोन क्लास का ऑब्जेक्ट क्या होता है, असलियत में कोन कोई क्लास नहीं होती। कोन क्या होता है, कनेक्शन इस्टेब्लिश करने के लिए अपने को एक ऑब्जेक्ट चाहिए होता है, ठीक है। वो ऑब्जेक्ट ना असलियत में कई लोग उसको दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में कोन क्लास का ऑब्जेक्ट बोलते हैं। यहाँ पे पाइथन में एक फंक्शन होता है अपने पास, कनेक्ट नाम का फंक्शन। तो मैं आपको यहाँ पे लिख के दिखाता हूँ। देखो कनेक्ट नाम का फंक्शन होगा। अब एक कनेक्ट नाम का फंक्शन कहाँ होता है, ये my S Q L dot connector file के अंदर, ये मॉड्यूल है my S Q L dot connector, ये मॉड्यूल है, इसके अंदर में ये कनेक्ट फंक्शन होता है। तो इसलिए सी डॉट लिखेंगे, सी डॉट कनेक्ट फंक्शन। अभी कनेक्ट फंक्शन जो है आपसे चार बातें मांगेगा। बात नंबर वन, होस्ट का नाम। होस्ट का नाम क्या है भाई, बहुत सिंपल, लोकल होस्ट। आपके भी लोकल होस्ट ही नाम होगा, आपको भी एज it is यहाँ पे डालना है। दूसरा, ये यूज़र का नाम मांगेगा, यूज़र का नाम मैंने आपको बता के रखा है, रूट होता है बाय डिफॉल्ट। तीसरा, ये आपसे पासवर्ड मांगेगा, पास डब्ल्यू डी लिखा जाता है पासवर्ड के लिए, तो कोई भी पासवर्ड नहीं है आपका। Then उसके बाद फिर आगे आते हैं, आपसे चौथी चीज़ पूछेगा डेटाबेस। तो डेटाबेस आपका जो भी डेटाबेस आपको यूज़ करना है, मुझे यूज़ करना है विनय डीबी। विनय डीबी मैंने अभी बनाया है। ये इतनी चीज़ें आपसे मांगेगा। जैसे ही आप कनेक्ट फंक्शन को कॉल करोगे तो ये आपको एक ऑब्जेक्ट रिटर्न करके देगा। उस ऑब्जेक्ट को आपको कहीं पे स्टोर कर लेना है और उसी को मैं बोलता हूँ कोन क्लास का ऑब्जेक्ट। इसीलिए मैं इसको कोन क्लास का ऑब्जेक्ट बोलता हूँ। असलियत में कोन कोई क्लास नहीं है, लेकिन दूसरी लैंग्वेज में कोन नाम की एक क्लास होती है, ठीक है। यहाँ पे कनेक्ट नाम की जो अपने पास फंक्शन है, ये अपने को एक ऑब्जेक्ट रिटर्न करके देता है जिसको मैं कोन के अंदर स्टोर कर लूँगा। अब ये क्यों ज़रूरत पड़ता है अपने को, ये इसलिए ज़रूरी है। अब यहाँ पे कुछ एरर अपने को दिखा रहा है, just let me check, database database, sorry यहाँ पे स्पेलिंग गलत हो गई है, कोई बात नहीं, इसको अपन एंटर दबाएं। ये कौन क्लास का ऑब्जेक्ट मेरा तैयार हो गया। अब ये तैयार होने के बाद ये क्यों काम आता है, ये आता है काम कर्सर बनाने के। कर्सर अपन बनाएंगे, कर्सर से क्या होगा, जितनी भी एसक्यूएल की क्वेरी आप लिखोगे वो कौन एग्जीक्यूट करेगा, कर्सर एग्जीक्यूट करेगा। तो अपन क्या लिखते हैं, cone dot cursor, cone dot cursor नाम का एक अपने पास आ, क्या बोल सकते हो आप, एक फंक्शन होता है कर्सर नाम का, जिसकी मदद से आप यहाँ पे कर्सर बना सकते हो। इसका मैं नाम भी कर्सर रख देता हूँ, ठीक है। ये कोन की मदद से अपन क्या कर रहे हैं, ये कोन एक ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट की मदद से अपन इस आ, इस फंक्शन को यूज़ करें कर्सर। अब ये कर्सर ही एग्जीक्यूट करेगा आपकी क्वेरी को। तो कैसे एग्जीक्यूट करेगा मैं आपको बताता हूँ। अब मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ एक एक करके। एक क्वेरी लिखता हूँ मैं, ठीक है, एक क्वेरी लिखूंगा। एक क्वेरी let me से मुझे लिखना है, आप क्वेरी क्या है, क्वेरी नथिंग, एक स्ट्रिंग होगी, mysql का एक स्ट्रिंग होगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे एक क्वेरी लिखा, इंसर्ट इनटू मुझे EMP नाम के टेबल में इंसर्ट करना है और वैल्यूज़ जो होंगी वो ये होंगी जो मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ। पहली वैल्यू कॉमा दूसरी वैल्यू कॉमा तीसरी वैल्यू। तो पहला वाला मेरे हिसाब से मैंने EMP ID रखा था, दूसरा वाला नाम रखा था, नेम रखा था, इसलिए मुझे इसको स्ट्रिंग बनाना होगा, ये मैंने इसको स्ट्रिंग बना दिया। और तीसरा वाला सैलरी था, डॉट फॉर्मेट मैंने यहाँ पे लिखा डॉट फॉर्मेट, और यहाँ पे पहला वाला EMP ID था मेरे डेटाबेस में, आपको अगर याद होगा EMP ID, दूसरा नाम था और तीसरा सैलरी था। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब दिक्कत ये है कि ये EMP ID, name और सैलरी आएगा कहाँ से, वो आप यूज़र से मांगोगे। तो यूज़र से मांगने के लिए कुछ नहीं भाई, आप यूज़र से मांग लो EMP ID is equal to, आप लिखोगे इंट इनपुट, इनपुट क्योंकि आपको पता है इनपुट फंक्शन स्ट्रिंग में कन्वर्ट करता है और स्ट्रिंग को अगेन अपने को टाइप कास्ट करके इंट में कन्वर्ट करना होता है। तो मैंने यहाँ पे लिखा enter enter EMP ID of the employee, मैंने यहाँ पे इतना चीज़ लिख दिया। अब EMP ID मुझे मिल जाएगा। अब उसी तरीके से नेम को भी अपन यूज़र से इनपुट ले लेते हैं। तो इनपुट नाम के फंक्शन को यूज़ किया मैंने, मैंने लिखा enter name of the employee, ये मैंने यहाँ पे लिख दिया, तो ये मेरा काम हो गया। Then उसके बाद फिर एक और लिख देते हैं, सैलरी भी ले लेते हैं, salary is equal to int input, input और लिख देते हैं भाई enter the salary of the employee, employee, ठीक है, डन। ये तीन चीज़ अपने से मांगेगा, ये यहाँ पे चली जाएंगी, वैल्यू जो है इंसर्ट हो जाएगा। मैंने यहाँ पे एक क्वेरी लिखा है इंसर्ट के लिए, अपन अभी इंसर्शन सीखना, इंसर्शन सीख रहे हैं। तो सबसे पहले मैंने आपको रीड करना सिखाया था, ठीक है, मैंने आपको बताया था कैसे अपन कोई टेबल को बनाते हैं। तो क्रिएट करना is very simple, upon structure जो है डायरेक्टली वहाँ पे my P H P my admin पे जाके स्ट्रक्चर क्रिएट करेंगे और जैसे ही मैं ये चलाऊँगा अपने आप क्या होगा, ये जो भी वैल्यू मुझे यूज़र देगा वो डेटाबेस में चली जाएंगी, ठीक है। अब दिक्कत ये, आप खुद से सोच के देखो, क्या आप आप बताओ। अच्छा, मैं इसके नीचे वो सारी चीज़ें भी आपको बता देता हूँ कैसे ये क्वेरी को एग्जीक्यूट करना है। तो आपको कुछ नहीं करना है भाई, इस कर्सर को यूज़ करना है। तो आपको लिखना है केवल कर्सर डॉट एग्जीक्यूट और ब्रैकेट में लिख दो क्वेरी। ये आपकी क्वेरी जो है चल जाएगी। और सेव करने के लिए जो भी चीज़ें, क्वेरी तो चल गई लेकिन सेव भी करना है, तो कोन डॉट कमिट जैसी आप यहाँ पे लिखोगे तो ये सारी चीज़ें सेव हो जाएंगी। अब एक बात और यार, एक बात आप खुद से सोच के देखो, क्या आप एक ही बार सिर्फ एक ही वैल्यू को डालना चाहते हो क्या? एक ही एम्प्लॉय का एम्प्लॉय आईडी, नेम, सैलरी डालना चाहते हो क्या डेटाबेस में? नहीं, आप चाहते हो कि बहुत सारे एम्प्लॉय का एक साथ में डाल पाऊँ। तो ये सारी चीज़ों को आप क्या कर सकते हो, वाइल लूप के अंदर में लिख सकते हो। आप इसको क्या करोगे, वाइल लूप के अंदर लिख दोगे। मैं आपको दिखाता हूँ, मैं इसको अभी के लिए एज it is करता हूँ, यहाँ पे एंटर दबाया, वाइल ट्रू लिख देता हूँ जब तक कि यूज़र मुझे वैल्यू देता रहे। ये सब कुछ वाइल लूप के अंदर लिखा हुआ है। अब मैं यहाँ पे एक काम कर देता हूँ, मैं यूज़र से पूछ लेता हूँ कि एक काम करो भाई, ऐसा मैं अगर लिख दूँ, क्योंकि ये वाइल ट्रू इन्फानाइट लूप है, जब तक मैं बोलूँगा नहीं तब तक ये रुकेगा नहीं। तो एक काम करते हैं, अपन इनपुट लेते हैं यूज़र से, और मैं यहाँ पे बोलता हूँ कि भाई एक काम कर, आ, ऐसा लिख देता हूँ वन एंटर मोर डेटा और back slash N two exit. Two दबाएगा तो एग्जिट हो जाएगा और वन दबाएगा तो और डेटा उसको मिल जाएगा। ठीक है, ये इतना मैंने लिखा। अब ये मैं चाहता हूँ कि ये इंट वैल्यू या तो वन दे या तो टू दे। तो मैं एक काम करता हूँ, ये इंट वैल्यू लेना है मुझे, तो इसके लिए मुझे इसको इंट में बदल देना है। Then उसके बाद फिर इसको किसी डब्बे के अंदर स्टोर कर देना है। ये हो गया स्टोर, डन। अब उसके बाद फिर if x is equal to two, अगर टू होता है तो ब्रेक कर जाएंगे, तुरंत तोड़ लेंगे ब्रेक। ठीक है, इसका मतलब तुरंत मैं लूप से बाहर हो जाऊंगा। डन, मेरा काम यहाँ पे इतना हो गया है। अब एक बार इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं। एंटर the employ ID, तो let me से एम्प्लॉय आईडी हंड्रेड है, नेम एम्प्लॉय का मान लेते हैं विनय है, और सैलरी let me से अपन डाल देते हैं इतना। ठीक है, ये हो गया। अब उसके बाद और डेटा आपको डालना है, तो और डेटा के लिए आप वन दबा दो, then उसके बाद एम्प्लॉय का आईडी आप दे दो, then उसके बाद फिर नाम आप अगेन कुछ दे दो, मैंने यहाँ पे नाम दे दिया, सैलरी यहाँ पे आप कुछ दे दो, ये मैंने यहाँ पे दे दिया। और डेटा आपको डालना है, डाल सकते हो। एम्प्लॉय आईडी पहले बता दो, वन ज़ीरो टू मैंने यहाँ पे लिख दिया। Then उसके बाद फिर नेम आपको एम्प्लॉय का बताना है, तो आपने नेम बता दिया एम्प्लॉय का। Then उसके बाद फिर सैलरी एम्प्लॉय की अगर आपको बतानी है तो ये सैलरी बता दो। Then उसके बाद फिर और डेटा अगर आपको डालना है तो वन आप अगेन एंटर कर दो। एम्प्लॉय की आईडी बता दो, वन ज़ीरो टू हो गया, वन ज़ीरो थ्री लिख देते हैं। Then उसके बाद फिर नेम जो है वो भी अपन डाल देते हैं एम्प्लॉय का। Then उसके बाद सैलरी जो है वो भी अपन यहाँ पे डाल दिए। Then उसके बाद एग्जिट हो जाते हैं, तो ये एग्जिट हो गया। अब अपने को चेक करना होगा कि क्या जो भी हमने यहाँ पे लिखा है वो सब कुछ चला गया है क्या हमारे डेटाबेस में। तो वो करने के लिए आपको mysql का कंसोल खोलना होगा। अगेन mysql का कंसोल मैं आपको दिखाता हूँ। mysql पे अपन आए, mysql का कंसोल, एंटर दबाए और यहाँ पे लिखते हैं सिलेक्ट। अच्छा, पहले अपने को यूज़ करना होगा डेटाबेस, यूज़ विनय डी बी मैंने यहाँ पे लिखा। Then उसके बाद फिर मैं यहाँ पे लिखूँगा, आपको पहले टेबल दिखाता हूँ, शो टेबल्स।
टेबल्स, इसमें एक ही टेबल मैंने बनाया था, आपको बताया था ई एम पी नाम का टेबल। अब मैं चाहता हूँ सिलेक्ट सब कुछ के लिए स्टार फ्रॉम ई एम पी नाम का टेबल, तो ई एम पी ये मैंने यहाँ पे लिखा, एंटर दबाया। आप देख सकते हो जो भी मैंने वहाँ पे इंसर्ट किया था ये सारी चीज़ें यहाँ पे इंसर्ट हो चुकी है। ये आइडिया आप समझ गए होंगे कैसे हमको ये सारी चीज़ों को इंसर्ट करना है, डेटा कैसे डालते हैं डेटाबेस में, ये सीख गए। अब अपन क्या क्या सीख गए, क्रिएट करना, डेटाबेस कैसे क्रिएट करते हैं, देन उसके बाद फिर रीड करना, रीड कैसे करते हैं, कंसोल पे जाके अपन रीड कर सकते हैं, देन क्रिएट रीड अपडेट करना अब अपने को सीखना होगा। तो अपडेट करने के लिए दोस्तों आपको कुछ भी खास नहीं करना है। लेट मी से मैं यहाँ पे नेम को हटा देता हूँ। मान लो मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि यूज़र मुझे बताए कि इस एम्प्लॉय आईडी का इतना सैलरी आप अपडेट कर दो, ठीक है। तो क्वेरी को अपन यहाँ पे चेंज करेंगे, मात्र क्वेरी को अपन यहाँ पे लिखेंगे, इतना लिखना है, update E M P, update E M P table में set salary is equal to something, और ये जो समथिंग है अब यहाँ पे लिख देता हूँ where E M P I D is equal to something, ये मैंने यहाँ पे इतना लिख दिया। अब डॉट फॉर्मेट फंक्शन का यूज़ करो। पहला वाला ब्रैकेट किसको बता रहा है, पहला सैलरी को बता रहा है, सैलरी का मतलब यूज़र अपने को जो सैलरी दिया होगा वो, और दूसरा जो है E M P I D को करस्पॉन्ड कर रहा होगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ enter employee I D of the employee to be updated, ठीक है। अब enter the salary of the employee to be updated, ठीक है, ऐसा मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब एज इट इज़ बाकी सारी चीज़ें एज इट इज़, तो मैंने इसको यहाँ पे चलाया, एंटर द एम्प्लॉय आईडी। तो मान लो मुझे इस पर्टिकुलर एम्प्लॉय आईडी को पकड़ना है, अब इसकी सैलरी मुझे nine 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 कर देनी है। एंटर दबाया मैंने, एग्जिट हो जाता हूँ मैं। अब मैं अगेन mysql के कंसोल पे आता हूँ और अगेन मैं यहाँ पे select star from E M P लिखा। अब आप देख सकते हो ये 100 वाले एम्प्लॉय आईडी की जो सैलरी है वो बदल के चेंज हो गई। तो क्रिएट करना सीख गए, रीड करना सीख गए, अपडेट करना सीख गए, अब डिलीट करना सीखते हैं। डिलीट करना इससे भी आसान काम है। एक काम करते हैं, केवल आप किसी के भी करस्पॉन्डिंग डिलीशन कर सकते हो, किसी भी के भी करस्पॉन्डिंग यहाँ पे अपडेशन कर सकते हो, आपकी मर्जी, ये चीज़ आप समझ रहे होगे। अब क्वेरी मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ डिलीट करने के लिए, तो डिलीट करने के लिए मैं मात्र इतना लिखूंगा, delete from E M P where where E M P I D is equal to this। अब ये दिस का मतलब फॉर्मेट फंक्शन को यूज़ करो, सॉरी वेयर ई एम, मैं काम करता हूँ, अच्छा एक काम कर, फिर से लिख देते हैं, delete from E M P where E M P I D is equal to this. अब ये दिस की जगह फॉर्मेट, सॉरी फॉर्मेट और E M P I D, ये मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब मुझे यहाँ पे एक बार चेक करके देखते हैं। लेट मी से एम्प्लॉय नंबर हंड्रेड जो है वो अब डिलीट हो जाना चाहिए। तो जस्ट let me check, मैं यहाँ पे लिखूँगा select star from E M P, ठीक है, ये एंटर दबाया मैंने। अब आप देख सकते हो एम्प्लॉय नंबर हंड्रेड जिसकी आईडी थी वो डिलीट हो चुका है। क्रिएट करना सीख गए, रीड करना सीख गए, अपडेट भी करना सीख गए, डिलीट भी करना सीख गए। तो हमने यहाँ पे पूरा mysql लगभग सीख गया। आपको अगर कोई भी डेटाबेस सीखना है, आपको क्रिएट, रीड, अपडेट, डिलीट करना अगर आता है तो आप क्लेम कर सकते हो कि मुझे डेटाबेस वो आता है। तो यहाँ पे हमने mysql एक ही शॉर्ट में सीख लिया है प्रैक्टिकली। अब आप चाहो तो और ज़्यादा इन चीज़ों को एक्सप्लोर करना चाहते हो तो आप कुछ नहीं करना है आपको। आ, मैं आपको बताता हूँ, python with mysql आप लिखोगे, G F G Geeks for Geeks एक बेहतरीन वेबसाइट है इसके लिए। आप यहाँ पे जाके यहाँ पे अलग-अलग चीज़ें जो हैं वो सीख सकते हो। पाई python का mysql देखो, आप डेटाबेस बना सकते हो जैसा कि मैं आपको बता रहा था। आप डायरेक्टली कमांड के थ्रू देखो, कमांड के थ्रू डेटाबेस बना सकते हो। यहाँ पे देखो create table student name varchar not null, इस तरीके से आप अलग से खुद से भी बना सकते हो। बहुत सिंपल काम है, ठीक है। तो आप और चीज़ों को एक्सप्लोर कर सकते हो। अगर आपको और भी चीज़ें सीखना है, मैं आपको वो सारी चीज़ें सिखा दिया जो भी आपके काम की थी। तो create, read, update, delete, CRUD operation अपने को mysql में करना आ गया, डेटाबेस बनाना आ गया, डेटाबेस में इंसर्शन, डिलीशन सब कुछ अपन सीख गए हैं, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आपने वीडियो में कुछ ना कुछ सीखा होगा। काफ़ी जल्दी हमने किया है ताकि हम बहुत कम समय पे ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें सीख पाएँ। अगर आपको थोड़ा भी कुछ सीखने को मिला हो तो ज़रूर एक छोटा सा लाइक करना, और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। इसी तरीके से और वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। आगे मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। Thank you.